हेलो एवरीवन, स्वागत करता हूं आप सबका इस चैनल पर। मेरा नाम है रुहुल और आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे एंशिएंट हिस्ट्री का लेक्चर नंबर 4, जिसमें हम chalcolithic age के बारे में डिस्कस करेंगे। इससे पहले हम एंशिएंट हिस्ट्री पर 3 वीडियो देख चुके हैं, तो उम्मीद करता हूं आप वो वीडियो पहले देख चुके हैं, उसके बाद ही ये वीडियो देखिए। एक सीरीज़ में एंशिएंट हिस्ट्री का सारा वीडियोस आपको जो है इस चैनल पर मिल जाएगा। आप किसी भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, upsc हो, SSC हो या और कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं और आपको एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ना है, तो ये वीडियोस आपके लिए जो है काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद रहने वाली है। इस चैनल पर आपको एंशिएंट हिस्ट्री के सारे वीडियोस मिल जाएंगे। अगर आपको नोट्स डाउनलोड करने हैं, जो भी हम डिस्कस करेंगे अभी इस वीडियो में, तो उसके अगर आपको नोट्स डाउनलोड करने हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर के वहाँ से PDF में नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ से रिवाइज़ कर सकते हैं। तो चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है chalcolithic age. इससे पहले हम Neolithic age, Palaeolithic age, Mesolithic age, ये सारे एज को डिस्कस कर चुके हैं। तो आज हम chalcolithic age को डिस्कस करेंगे। देखिए, chalcolithic age जो है उसको कॉपर एज भी कहा जाता है या फिर मेटल एज भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि chalcolithic age में सबसे ज़्यादा जो है यूज़ हुआ है किसी मेटल का, तो कॉपर का यूज़ हुआ है। और चूँकि कॉपर एक मेटल है तो इसे मेटल एज भी कहते हैं, क्योंकि इससे पहले लोगों ने मेटल का यूज़ करना नहीं सीखा था। इससे पहले लोग पत्थरों से ही अपना काम चलाते थे, बट chalcolithic age में लोगों ने मेटल का यूज़ करना सीख लिया था। अब मेटल से यहाँ के हालांकि कुछ ही मेटल्स का यूज़ करना सीखा था, जैसे कि कॉपर हो गया, ब्रॉन्ज हो गया, ये दो ही मेटल मेजरली इन लोगों ने यूज़ करना सीखा था इस समय पे। इसके बाद जो है फिर आयरन एज आता है, <clears throat> उसके बाद जो है लोग और सारे मेटल्स को यूज़ करना सीखते हैं। लेकिन chalcolithic age जो सबसे पहले जो है इंसानों ने मेटल को यूज़ करना सीखा था, और वो मेटल कौन सा था? वो था कॉपर। तो chalcolithic age जो है हमारा 3000 BC से लेकर के 500 BC तक चलता है। सबसे पहला मेटल यूज़ हुआ है कॉपर। अब इसमें ब्रॉन्ज का भी काफ़ी बार यूज़ होता है। देखिए, ब्रॉन्ज कोई मेटल नहीं है, ब्रॉन्ज एक एलॉय है, यानी कि दो मेटल को बना करके ब्रॉन्ज बनता है। तो ब्रॉन्ज का भी ये लोग यूज़ करते थे ओकेशनली, यानी कि कभी कतार यूज़ करते थे, किसी खास चीज़ को बनाने के लिए ये लोग ब्रॉन्ज का यूज़ करते थे। लेकिन नॉर्मली जनरली ये लोग जो है जो भी चीज़ें करते थे नॉर्मल की चीज़ों में इन लोगों ने कॉपर का यूज़ करते थे ये लोग। इस समय में जो मेन क्रॉप थी, जो बाजरा, वीट, राइस और भी बहुत सारे पल्सेस, दाल वगैरह इन लोगों ने इस जो है समय में उगाया था। इस समय में जो है लोग एक तरह का एग्रीकल्चर करते थे, उसको कहते हैं स्लैश बर्न एग्रीकल्चर, या फिर इसको झूम कल्टीवेशन भी कहते हैं। अब ये किस टाइप का एग्रीकल्चर है?
देखिए झूम कल्टीवेशन में क्या होता है, इसमें होता है कि किसी एक ज़मीन को, यानी कि उस समय में तो ज़्यादातर जगह जंगल ही थी, तो सबसे पहले तो किसी जंगल की कटाई करते थे, मतलब एक छोटे एरिया पे जितने भी पेड़ पौधे हैं, जितने भी वहाँ सारी मतलब कि घास फूस पेड़ पौधे हैं, तो उन सबको पहले क्लियर करते थे। फिर वहाँ पर ये लोग खेती करते थे, एक ही चीज़ खेती करते थे, मतलब कि धान की या फिर गेहूँ की, बाजरा की, किसी भी चीज़ की खेती की वहाँ पर। तो खेती जब इन लोगों की हो जाती थी, फसल जब कंप्लीट हो जाता था, तो उसको काट दिया जाता था, काट करके ये लोग फसल रख लेते थे, फिर उस ज़मीन को छोड़ देते थे, यानी कि उस ज़मीन को फिर कुछ महीनों के लिए छोड़ देते थे और दूसरे ज़मीन पर जाते थे, फिर दूसरे ज़मीन को क्लियर करते थे, वहाँ पर खेती करते थे, फिर वहाँ खेती हो जाती थी, उसको छोड़कर फिर अलग जगह खेती करते थे। मतलब कि एक ही खेत पर या फिर एक ही ज़मीन पर ये लोग बार बार खेती नहीं करते थे। एक खेत पर, एक ज़मीन पर इन लोगों ने एक बार खेती किया, उसके बाद उसको छोड़कर फिर अलग जगह जाकर के खेती करते थे। तो इस टाइप का जो खेती, जो कल्टीवेशन है, उसको कहते हैं झूम कल्टीवेशन, या फिर इसको स्लैश बर्न कल्टीवेशन कहते हैं। स्लैश बर्न इसलिए कहते हैं क्योंकि चूँकि वहाँ पर पहले जो जंगल, जो झाड़ियाँ रही होगी, जो पेड़ रहे होंगे, तो उसको ये लोग या तो काट देते थे या तो जला करके वहाँ क्लियर करते थे वहाँ की ज़मीन को, इसलिए इसको स्लैश बर्न भी कहते हैं। और यहाँ पर इन लोगों ने जो है cow, sheep, goat, pigs, buffalo, ये सारे जानवर जो है पालना सीख लिया था इस समय में लोगों ने। लेकिन <clears throat> और इन लोगों ने जो है हिरन को भी हंट किया था, यानी कि हिरन का भी ये लोग शिकार करके खाते थे। लेकिन इस समय में जो है ये लोग हॉर्स का इस्तेमाल करना नहीं सीखे थे, घोड़ों का ये लोग यूज़ करना नहीं सीखे थे कि घोड़े किस प्रकार से हम यूज़ कर सकते हैं। अभी जैसे हम मेडिवल इंडिया में देखेंगे या फिर और सारे जो है ancient history में जो chalcolithic age के बाद आती है, चूँकि इंडस वैली सिविलाइजेशन में भी हॉर्स का यूज़ करना नहीं सीखा था लोगों ने। उसके बाद जो राजा आए और सारे आए तो उन लोगों ने हॉर्स का काफ़ी इस्तेमाल किया, उस पर जो है लोगों ने जंगें लड़ी, अलग अलग जो है दूर रास्तों पर जो है जाते थे तो हॉर्स पर, घोड़ों पर बैठकर जाते थे। बट chalcolithic age के लोगों ने भी हॉर्स का इस्तेमाल करना नहीं सीखा था, घोड़ों का यूज़ करना नहीं सीखा था। इस समय में कोई डायरी नहीं थी, डायरी मतलब कि दूध निकालना नहीं सीखा था इन लोगों ने, या फिर नहीं निकालते थे जानवरों से ये लोग। किसी भी जो भी गाय भैंस हो गई तो ये लोग चूंकि दूध देने वाले जानवर हैं तो इनसे इन लोगों ने दूध निकालना या तो नहीं सीखा था या तो नहीं निकालते थे ये लोग, क्योंकि हमें जो है डेयरी के एविडेंसेस नहीं मिलते हैं इस पीरियड में। यहाँ पर जो लोग थे वो रूरल सेटलमेंट्स थे, यानी कि गांव बना करके, छोटे छोटे कस्बे बना करके रहते थे इस समय में। जो है इस समय में लोगों ने बर्न ब्रिक्स का यूज़ करना नहीं सीखा था, यानी कि ईंटों को पका करके उसका यूज़ करना इस समय तक लोगों ने नहीं सीखा था। यहाँ पे लोग जो है मड हाउसेस में रहते थे, यानी कि मिट्टी के झोपड़ी बना करके वो लोग रहते थे।
और एक चीज़ हमें मिला है यहाँ कि अर्थ गॉडेसेस, जो कि मिट्टी से बनाए हुए हैं, अर्थ गॉडेसेस का पिक्चर हमें मिलता है। मतलब इस तरह का देखिए, ये एक छोटी सी हमें मूर्ति मिलती है जो कि मिट्टी, क्ले मिट्टी से बनाई गई है। कहाँ पर ये मिलती है हमें? ये टेराकोटा फिगर है। टेराकोटा यानी कि मिट्टी के चीज़ों को जो है पका करके बनाया जाता है, तो टेराकोटा फिगर है ये हमें मालवा राजस्थान के इलाकों से मिलती है, मालवा और राजस्थान के जगहों से मिलती है इस तरह के अर्थ गॉडेसेस। उसके बाद देखिए इस समय में जो है औरतों ने जो है बहुत सारे ऑर्नामेंट्स को पहनना शुरू कर दिया था, सजावट की चीज़ों को पहनना शुरू कर दिया था। जैसे कि सेल और बोन से वो लोग, यानी कि हड्डियों से वो लोग बीड्स बनाते थे, यानी कि माला बनाते थे। और उस माला को ये लोग या तो गले में पहनते थे, हाथों में भी पहनते थे चूड़ियों की तरह, और पैरों में भी जो है पहनते थे ये लोग पायल की तरह। और बहुत सारे स्टोन से भी ये लोग बीड्स बनाते थे, जैसे कि अलग अलग टाइप के स्टोन से, जैसे कार्नेलियन, स्टेटाइट, क्वार्ट स्टेटाइट, ये सारे जो है अलग अलग टाइप के पत्थर हैं, कुछ जो है कीमती पत्थर है। तो इन पत्थरों से ये लोग जो है अलग अलग टाइप के बीड्स बनाते थे और उनको पहनते थे सजावट के लिए। इस समय में लोगों ने जो है अलग अलग तरह की पोटेरी बनाना सीख लिया था। पोटेरी चूँकि ये लोग नियोलिथिक एज में ही अच्छी तरह से इन लोगों ने सीख लिया था, और chalcolithic age में इन लोगों ने जो है पोटेरी को डिज़ाइन करना भी सीख लिया था। जो है पोटेरी को ये लोग डिज़ाइन भी करते थे। ये आप देख सकते हैं, ये है ब्लैक पोटेरी, ये है रेड पोटेरी, इनमें जो है अलग अलग टाइप के ये लोग डिज़ाइन भी बनाना सीख चुके थे chalcolithic age में। और उस तरह से देखिए ऑकरे कलर पोटेरी, ये देख सकते हैं इस तरह का थोड़ा सा ये ऑकरे कलर है। तो इस तरह के ये लोग जो है पोटेरी में भी डिज़ाइन करना सीख चुके थे, अलग अलग टाइप के कलर करते थे पोटेरी में। तो ये सारी चीज़ें जो है लोगों ने chalcolithic age में ही सीख लिया था। अगर हम अब आर्ट्स की बात करें कि क्या क्या लोग उस समय में जानते थे, क्या क्या कला जानते थे, कौन कौन सी चीज़ें उस समय में लोग कर सकते थे, तो कॉपर स्मिथ्स थे, यानी कि कॉपर से वो लोग अलग अलग चीज़ों को बनाते थे। कॉपर स्मेल्टिंग का भी काम करते थे। कॉपर यानी कि कॉपर को गला करके उसे अलग अलग शेप दे करके बहुत सारी चीज़ों को बनाते थे। गुड स्टोन वर्कर्स थे, यानी कि स्टोन को धारीदार बनाते थे या फिर अलग अलग शेप्स देकर स्टोन को वो लोग यूज़ करते थे जो है डेली के अपने कामकाज में। और वहाँ पर लोगों ने स्पिनिंग और वेविंग भी सीख लिया था, यानी कि कपड़े बनाना भी लोगों ने सीख लिया था। कपड़े को बुनना या फिर उसको जो है एक स्वेटर टाइप का बनाना, कुछ कपड़ा बनाना उन लोगों ने जो है कॉटन से, ये सारी चीज़ें भी उस समय के लोगों ने सीख लिया था। बट यहाँ पर कोई भी लिटरेरी सोर्सेस नहीं मिलते, यानी कि कोई भी लिखित चीज़ हमें नहीं मिलती है, कोई भी जो है राइटिंग नहीं थी इस समय में chalcolithic age में। राइटिंग जो है वो हमें हड़प्पा में देखने को मिलती है। इसके बाद हम हड़प्पन सिविलाइजेशन पढ़ेंगे, तो हड़प्पा में राइटिंग देखने को मिलती है, बट वो अभी तक किसी ने समझा नहीं है कि क्या लिखा हुआ है। तो राइटिंग जो है हमें chalcolithic age में भी राइटिंग देखने को नहीं मिलती है।
उसके बाद यहाँ पर अगर फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर जो है सोशल इनक्वालिटीज़ थी लोगों के बीच में, यानी कि ऊंच नीच, यानी कि अमीर लोग गरीब लोग, तो इस प्रकार से जो है लोग रहते थे। सोशल इनक्वालिटीज़ थी लोगों के बीच में। क्यों, हमें कैसे पता चलता है? देखिए यहाँ पर जो चीफ रहते थे, यानी कि जो रूल करते थे या फिर कह सकते जो मुखिया होते थे उस झुंड के, उस गांव के, छोटे कस्बे के, तो वो लोग रेक्टेंगुलर हाउसेस में रहते थे, यानी कि उनके घर रेक्टेंगुलर शेप में होते थे और थोड़े अच्छे होते थे कंपैरेटिवली जो गरीब लोग थे। और जो गरीब लोग थे उनकी झोपड़ियाँ थोड़ी फटी फूटी होती थी और वो लोग जो है सर्कुलर हाउसेस में रहते थे, राउंड यानी कि सर्कुलर रहता था गरीबों का घर, और जो अमीर रहते थे उनका घर रेक्टेंगुलर रहता था और थोड़ा सा अच्छा रहता था गरीबों के घर से। तो यही वो समय था जब लोगों के बीच में सोशल इनक्वालिटी शुरू हो चुकी थी, यानी कि लोगों में जो भेदभाव, एक ऊंच नीच अमीर गरीब का ये जो सिस्टम था ये लगभग शुरू हो रहा था इसी समय में, chalcolithic age में। और ये जो समय था इन्फेंट मोर्टालिटी रेट बहुत ज़्यादा हाई थी, यानी कि बच्चे यहाँ पर जो थे कम उम्र के बच्चे बहुत ज़्यादा उनकी डेथ हो रही थी, बहुत ज़्यादा जो है मर जा रहे थे छोटे छोटे बच्चे इस समय में। क्यों मर रहे थे? क्योंकि बच्चे जो है, बच्चों को ज़्यादा जल्दी जो है रोग हो जाते हैं, बहुत सारी बीमारियां हो जाती है, और इस समय में जो है उतना अच्छा हेल्थ फैसिलिटी नहीं था लोगों के बीच में जो है उपचार करने का जो है रोग का या फिर कह सकते हैं मेडिसिन उतना एडवांस नहीं था, तो इस वजह से मोर्टेलिटी रेट जो है, इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट बहुत हाई थी इस समय में। हमें ये कहाँ से पता चलते हैं? महाराष्ट्र में हमें बरियल्स मिले हैं, महाराष्ट्र में, जहाँ पर जो है बच्चों की बहुत सारे कंकाल्स मिले हमें। तो इससे पता चलता है कि, और ये जो कंकाल है इस chalcolithic age के, तो इससे पता चलता है कि chalcolithic age में बहुत सारे बच्चे जो है मरे थे, यानी कि उनकी डेथ हुई थी बहुत सारे बच्चों की, बहुत सारे जो है इन्फेंट की डेथ हुई थी। तो ये सारी चीज़ें हमें पता चलती है chalcolithic age से। यहाँ पर देखिए ईस्टर्न इंडिया जो है वहाँ पर ज़्यादातर राइस का कल्टीवेशन होता था ईस्टर्न पार्ट में इंडिया के, यानी कि असम, मिजोरम, ये सारे जो स्टेट है इनमें ज़्यादातर राइस का कल्टीवेशन होता था। और जो वेस्टर्न इंडिया के पार्ट्स हैं जैसे राजस्थान, पंजाब, सिंध, तो इन सब जगहों में वीट और बार्ली का जो है ज़्यादातर कल्टीवेशन होता था। ऐसा नहीं है कि ईस्टर्न पार्ट में वीट नहीं होता था या फिर वेस्टर्न पार्ट में राइस नहीं होता था, बट जो मेजर जो चीज़ें हैं, जो ईस्टर्न पार्ट में सबसे ज़्यादा कल्टीवेशन राइस की होती थी और वेस्टर्न पार्ट में सबसे ज़्यादा कल्टीवेशन जो है वीट और बार्ली की होती थी उस समय में। उसके बाद देखिए महाराष्ट्र में क्या हुआ है। महाराष्ट्र में जो भी डेथ थी, यानी कि जिनकी डेथ हो जाती थी, जो लोग जिनकी मृत्यु हो जाती थी, तो उनकी बॉडी को नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में दफनाया जाता था। यानी कि मृतकों के शरीर को, जो भी मरे हैं इंसान, तो उनकी बॉडीज़ को, डेथ बॉडीज़ को दफनाते थे ये लोग, तो नॉर्थ साउथ में दफनाते थे। और वहीं पर साउथ इंडिया के लोग जो है वो डेथ बॉडीज़ को ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में दफनाते थे। और ईस्टर्न इंडिया के जो है लोग जो है फ्रैक्शनल बरीड करते थे, फ्रैक्शनल प्रैक्टिस करते थे। अब ये देखिए फ्रैक्शनल बरियल्स क्या होते हैं। फ्रैक्शनल बरियल्स ऐसे होते हैं जिनमें कि कोई लोग अगर मर गया, कोई इंसान की मृत्यु होगी, तो उसके शरीर को रख दिया जाता था किसी एरिया पर, ताकि उसके शरीर के जो भी मीट हैं, चूँकि इंसान मर गया तो उसके शरीर में जो भी मीट है तो उसको कौवे या फिर और भी जानवर खा लेते थे, ये लोग उस तरह से रख देते थे किसी एक जगह पर। तो जो मीट खाने के बाद जो हड्डियाँ जो कंकाल बच जाती थी उसको ये लोग बरीड कर देते, यानी कि उसको दफनाते थे। तो ये एक अलग टाइप का जो है बरियल से दफन करने का अलग टाइप का तरीका है उस समय में ये लोग करते थे। यानी कि बॉडी को मरने के बाद इंसानों की शरीर को सबसे पहले लोग छोड़ देते थे ताकि जानवर या फिर पक्षी जो है उनकी मीट को खा ले, फिर जो हड्डियाँ बचती थी उनको ये लोग दफन कर देते थे। तो ये देख सकते हैं महाराष्ट्र के इधर रीजन में जो है नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में जो है लोगों को दफनाया जाता था। साउथ इंडिया के पार्ट में जो है लोगों को ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में दफनाया जाता था। और जो ईस्टर्न इंडिया है इन सब जगहों में जो है इन सब जगहों में फ्रैक्शनल बरीड की प्रैक्टिस होती थी। तो ये चीज़ें याद रखिए। उसके बाद देखिए इस समय में अलग अलग टाइप के कल्चर क्या चले थे, मतलब कि कौन से रीजन में किस टाइप का कल्चर चलता था। जैसे कि मैं पहले के वीडियो में भी आपको बता चुका हूँ कि हर जगह का अपना एक अलग कल्चर होता है। मतलब कल्चर का मतलब होता है लोगों के खान पान कैसे हैं, रहन सहन कैसा है, किस तरह के कपड़े पहनते हैं, किस तरह के भाषा बोलते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है कल्चर के अंदर आती है। तो हर एक जगह का अलग अलग कल्चर है। पूरे दुनिया में हमारा इंडिया ही एक ऐसा जगह है, एक ऐसा देश है जहाँ पर आपको हज़ारों कल्चर्स मिलेंगे, यानी कि हज़ारों तरीके के आपको मिलेंगे जगह जहाँ पर लोग अलग अलग टाइप के रहते हैं। बंगाल में लोग बंगाली कहते हैं, बंगाली भाषा बोलते हैं, अलग टाइप के कपड़े पहनते हैं, अलग टाइप की चीज़ें खाते हैं। वही साउथ इंडिया में केरला में चल जाएँ वहाँ पे अलग टाइप के रहते हैं। तो इस तरह से लोग जो है हर जगह पर अलग अलग टाइप के जो है कल्चर से रहते हैं। तो उसी तरह से chalcolithic age के टाइम पे कौन कौन सी कल्चर्स थी, तो वही हम चीज़ें देखेंगे। देखिए बनास कल्चर तो सबसे पहले था, ये साउथ ईस्ट राजस्थान में है। साउथ ईस्ट ये देख सकते हैं, साउथ ईस्ट राजस्थान। तो राजस्थान के इन पार्ट्स में जो है बनास कल्चर था। ये जगह कुछ इंपॉर्टेंट जगह जैसे अहर जो कि उदयपुर और जिलुंड, इन सब जगहों के आसपास में है। तो ये चीज़ें याद रखिए। उसके बाद दूसरा था कयाथा कल्चर। ये था कयाथा कहाँ पर है, चंबल वैली के आसपास में है, मध्य प्रदेश में, यानी कि सेंट्रल इंडिया में देख सकते हैं। इन सब इलाकों में कहीं पर है ये कयाथा कल्चर हुआ था, इस एरिया में हुआ था। उसके बाद मालवा कल्चर, ये वेस्टर्न उत्तर प्रदेश में है, यानी कि मध्य प्रदेश में है। तो इन इलाकों में होगा, इन इलाकों में जो है मालवा कल्चर हुआ था। उसके बाद है जोरवे कल्चर। जोरवे कल्चर ये कहाँ पर था, इनाम गांव, चंदोली, इन सब एरिया में ज़्यादातर जो है फेमस था। और ये पेशावर पाकिस्तान के एरिया में हुआ था, यानी कि इन सब एरिया में जो है जोरवे कल्चर था। तो ये जोरवे कल्चर हो गया। यहाँ पर देख सकते हैं राजस्थान में बनास कल्चर हो गया और कयाथा कल्चर इधर हो गया मध्य प्रदेश में, और जो है इस बीच के इलाकों में क्या हो गया, मालवा कल्चर हो गया। तो ये सारी चीज़ें जो है अलग अलग टाइप के कल्चर थे। और यहाँ पर से देखिए ये जो जोरवे कल्चर था तो इससे ही धीरे धीरे लोग फिर इंडस सिविलाइजेशन में मतलब बढ़ते जा रहे थे, क्योंकि इसी एरिया में हमें इंडस सिविलाइजेशन भी देखने को मिलते हैं, इसके आसपास के एरिया में।
अब हम बात करते हैं साइट्स की। हमने कल्चर को देख लिया किस किस टाइप के कल्चर थे, अब हम साइट्स की बात करते हैं। देखिए साइट्स सबसे पहले अहर है जो कि वेलन बनास वैली में है। अभी हमने बनास कल्चर देखा तो बनास वैली के एरिया में है और ये राजस्थान के किसी इलाके में है। अभी मैप में भी हम ये सारी जगह देखेंगे। यहाँ पर क्या होता था, अहर में क्या होता था, लोगों ने जो है स्मेल्टिंग और मेटालर्जी के काम करते थे, यानी कि ये लोग कॉपर को स्मेल्ट करते थे, कॉपर को जो है गलाते थे और अलग अलग टाइप के शेप देते थे। यानी कि यहाँ पर जो मेटल का जो प्राइमरी काम होता है, अलग अलग टाइप का शेप देना या फिर उसको स्मेल्ट करना, पिघालना, तो वो सारे काम होते थे अहर। और एक चीज़ और ख़ास बात है अहर की, यहाँ पर लोग स्टोन बिल्ट हाउसेस में रहते थे, यानी कि जिन घरों में ये लोग रहते थे वो सारे घर जो है पत्थरों के बने होते थे, स्टोन के बने होते थे। तो उन घरों में ये लोग अहर के लोग रहते थे राजस्थान में। उसके बाद जो है जगह जिलुंड जो कि बनास वैली में ही है, राजस्थान में ही है। तो इस जगह पर क्या होता था, इस जगह पर जो है बर्न्ट ब्रिक्स का यूज़ हुआ, यानी कि पकाए हुए ईंटों का कुछ थोड़ा बहुत यूज़ हुआ है। क्योंकि chalcolithic age में हमें यूज़ देखने को नहीं मिलते हैं पके हुए ईंटों के, बट फिर भी जिलुंड एक जगह है जहाँ पर थोड़े मतलब मात्रा में यूज़ मिले हैं, यानी कि एक दो घर हमें ऐसे मिले हैं जहाँ पर जो है बर्न्ट ब्रिक का यूज़ हुआ है। उसके बाद देखिए नेवासा जो कि महाराष्ट्र में है और ईरान एक जगह का नाम है जो कि मध्य प्रदेश में है। तो यहाँ पर नन हड़प्पन कल्चर देखने को मिलते हैं। अब कहेंगे नन हड़प्पन कल्चर क्या है, तो यहाँ पर जो कल्चर हुआ है, जो जो चीज़ें हुई हैं वो हड़प्पा के कल्चर से रिलेट नहीं करती है। बट फिर और इसके बाद जो सारे जगह जैसे जिलुंड, अहर, तो ये सारे जगह जो है ये हड़प्पा के कल्चर से रिलेट है एक दूसरे से। बट नेवासा और ईरान जो कि मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश में है, तो ये सारे जगह जो चालकोलिथिक साइट्स के जगह है, बट यहाँ पर जो है हड़प्पन कल्चर का जो है इससे लिंक नहीं है। उसके बाद देखिए नौदा टोली जो कि मध्य प्रदेश में है, तो यहाँ पर जो है ज़्यादातर एग्रीकल्चर मिले हैं। यहाँ पर जितने भी टाइप के फूड ग्रेन्स थे लगभग सारे यहाँ पर कल्टीवेट किए गए हैं नौदा टोली में। उसके बाद दामियाबाद जो कि महाराष्ट्र में है, यहाँ पर देखिए सबसे बड़ा ये जोरवे कल्चर है। अभी हमने जोरवे कल्चर देखा जो कि महाराष्ट्र <clears throat> वाले रीजन में कहीं ना कहीं है। तो सबसे बड़ा जोरवे कल्चर कहाँ पर है, यहाँ पर दामियाबाद में है। ये जो है गोदावरी वैली के आसपास में है। उसके बाद यहाँ पर हमें ब्रोंज के बहुत सारे सामान मिलते हैं, ब्रोंज से बहुत सारे सामान मिलते हैं, जैसे कि ब्रोंज के कुछ खिलौने मिलते हैं, ब्रोंज के राइनोसोर्स बने हुए मिलते हैं खिलौने, एलिफेंट्स ब्रोंज के एलिफेंट्स मिलते हैं, और ब्रोंज के जो है हमें चैरियट्स मिलते हैं, यानी कि घोड़ा गाड़ी या फिर बैलगाड़ी जिस तरह का होता है। तो बफेलो कार्ट्स मिलते हैं, यानी कि भैंसों की जो गाड़ियां होती हैं, जैसे बैलगाड़ी है तो भैंस गाड़ी कह सकते हैं उसको। तो दो व्हील वाली जो है भैंस गाड़ी के जो है हमें ब्रोंज में मिलती है, ब्रोंज से बनाया हुआ मिलता है, कहाँ पर, दामियाबाद में मिलता है। तो ये सारे साइट्स याद रखिए और क्या क्या चीज़ें मिली है वो सब भी ध्यान में रखिए।
उसके बाद सोनगांव, इनामगांव और नासिक, ये भी महाराष्ट्र में है। तो इन सब जगहों में हमें मड हाउसेस मिले हैं, बड़े बड़े मड हाउसेस मिले हैं और इनमें सर्कुलर पिट हाउसेस, यानी कि ज़्यादातर ये सर्कुलर शेप में होते थे, ओवन शेप में होते थे मड हाउसेस यहाँ पर के। फिर कयाथा जो कि मध्य प्रदेश में है, तो यहाँ पर मड प्लास्टर्ड फ्लोर मिले हैं, यानी कि जो लोग यहाँ पर घर बनाते थे तो उनमें नीचे में या फिर दीवारों में जो प्लास्टर करते थे मिट्टी से अच्छी से, मतलब अच्छे से उसको चिकना करते थे दीवारों को मिट्टी से ही, तो ये सारी चीज़ें हमें कयाथा में मिली है। यहाँ पर प्री हड़प्पन जो है चीज़ें मिली है पोटेरी के, यानी कि हड़प्पन से पहले की पोटेरी हमें यहाँ पर मिली है कयाथा में, जो कि chalcolithic age की है। यहाँ पर बहुत सारे कॉपर ऑब्जेक्ट्स मिले हैं जो कि शार्प कटिंग एज, यानी कि चाकू जैसे शेप की बहुत सारी चीज़ें हमें मिली है कयाथा में, जो कि मध्य प्रदेश में है। उसके बाद मालवा वाले रीजन में, जो कि ये भी मध्य प्रदेश में है, यहाँ पर जो है richest chalcolithic ceramics हमें यहाँ पर मिले हैं, यानी कि पोटेरी जो थे यहाँ के chalcolithic age के, तो अच्छे अच्छे शेप में, अच्छे अच्छे डिजाइन में और बहुत क्वांटिटी में हमें कहाँ पर मिले हैं, मालवा में मिले हैं। उसके बाद यहाँ पर स्पेंडल हॉर्स मिले हैं, होल्स मिले हैं, जिससे कि कपड़े को बुनना या फिर उनको जो है धागे को बांधने का काम होता है, तो वो सारी चीज़ें जो है मालवा में मिली है। यहाँ पर भी हमें नन हड़प्पन कल्चर्स देखने को मिलता है। देखिए हम अभी मध्य प्रदेश देख रहे हैं, आपको मध्य प्रदेश MP बहुत जगह दिखा होगा। तो chalcolithic age में याद रखिएगा मेजर जो पार्ट्स है, यानी कि ज़्यादातर पार्ट्स हमें मध्य प्रदेश के इलाकों में ही देखने को मिलता है। वहीं पर जो है सबसे ज़्यादा कॉपर का यूज़ देखने को मिलता है chalcolithic टाइम का। तो मध्य प्रदेश के जो जगह हैं ये सारे इंपॉर्टेंट है, कयाथा हो गया, मालवा हो गया, फिर जो है नावता डोली हो गया, ईरान निवासा सॉरी महाराष्ट्र में ईरान हो गया। तो ये सारे जगह जो कि मध्य प्रदेश में है काफ़ी इंपॉर्टेंट है चालकोलिथिक साइट्स के, chalcolithic age के समय के। उसके बाद बिहार के कुछ इंपॉर्टेंट साइट्स जैसे कि चिरंद, सेनुआर, सोनपुर, ये सारे बिहार में है, और महिषादल जो कि वेस्ट बंगाल में है। तो इन सब जगहों में भी हमें जो है चालकोलिथिक साइट्स मिले हैं, चालकोलिथिक के समय के बहुत सारे टूल्स मिले हैं। तो ये सारे तो से चालकोलिथिक साइट्स थे। अब इनको हम फिगर में भी देख लेते हैं। ये देख सकते हैं कायथा यहाँ पर है, नवता डोली यहाँ पर है, जिलुंड यहाँ पर है, अहर यहाँ पर है, ईरान यहाँ पर है, दालमाबाद यहाँ पर है, जोरवे यहाँ पर है, निवासा है यहाँ पर, इनाम गांव, मस्की, हल्लूर। तो ये सारे जो है इंपॉर्टेंट जगह हैं chalcolithic age के, इसको जो है आप याद रखिए। इन सब जगहों में भी chalcolithic age हुए हैं, कोल्डिहवा में भी हुए हैं, चिरंद में भी हुए हैं। तो अब जो मैंने अभी जो है हमने डिस्कस किया वो सारे इंपॉर्टेंट थे, इनके अलावा भी और सारे chalcolithic age है, बट जो इंपॉर्टेंट थे वो हम अभी डिस्कस कर चुके हैं, तो आपको उन्हीं को याद रखना है। उससे ज़्यादा भी अगर आप याद रखते हैं तो बहुत अच्छी बात है।
बट वो ज़रूर ही याद रखें जो हमने अभी डिस्कस किया है जितने सारे साइट्स को। अब देखते हैं आयरन एज को। देखिए आयरन एज के बारे में हम इस वीडियो में बहुत ज़्यादा नहीं देखेंगे, क्योंकि आयरन एज जो है वो वैदिक समय का है, यानी कि ऋग वैदिक जो समय है उस समय में आयरन एज का समय है। तो ऋग वैदिक जो हम पढ़ेंगे एंशिएंट हिस्ट्री में आने वाले वीडियो में, तो उस समय में जो है हम आयरन एज को पूरे डिटेल में कवर करेंगे। तो देखिए आयरन एज का जो समय था वो 1200 बीसी से लेकर के 1000 बीसी के बीच में यह समय रहा है। आयरन एज जो है इसमें हमें मेगालिथिक्स बरियल्स देखने को मिलते हैं, जो कि साउदर्न इंडिया के पार्ट्स में, यानी कि साउदर्न पेनिनसुला के इंडिया में जो है साउदर्न पेनिनसुला के रीजन्स में हमें देखने को मिलते हैं मेगालिथिक बरियल। अब बोलेंगे मेगालिथिक बरियल्स क्या है, तो देखिए मेगालिथिक बरियल्स ऐसे चीज़ हैं जहाँ की कब्रों के ऊपर बड़े बड़े पत्थर रखे जाते थे, यानी कि किसी इंसान को दफनाया गया और उसके कब्र के ऊपर बड़े पत्थर रखे गए। अब ये क्यों रखा जाता था, इस पर पहला चीज़ तो हम ये अनुमान कह सकते हैं कि या तो इसलिए रखते थे ताकि वो लोग लाश को पहचान सके कि हाँ इस जगह पर ये फलाना इंसान को जो है दफनाया गया है। दूसरा कारण यह हो सकता है कि वो लोग इसलिए दफनाते थे ताकि जानवर जो है उसको खोद करके जो है उस लाश को ना खा ले, तो इसलिए भी ये लोग करते थे। तो बहुत अलग अलग टाइप का बरियल्स था। अभी हमने देखा फ्रैक्शनल बरियल्स देखा, अभी ये देख रहे हैं मेगालिथिक बरियल्स हैं, और भी बहुत सारे तरह के जो है बरियल्स है वो हम इंडस वैली सिविलाइजेशन में भी देखेंगे। अब मेगालिथिक बरियल्स के कुछ साइट्स हैं जिनको कि याद रखना जरूरी है, जैसे हल्लूर हो गया, मस्की हो गया कर्नाटका में है, नागार्जुनकोंडा जो कि आंध्र प्रदेश में है, उसके बाद अधिछानालूर जो कि तमिलनाडु में है, नाम थोड़ा अजीब है। तो ये सारे जगह जो है इनमें हमें मेगालिथिक बरियल्स देखने को मिले हैं जो कि साउदर्न इंडिया के पार्ट्स में है। और जो है आयरन एज में हमें रेड और ब्लैक पोटेरी जो है देखने को मिले हैं, अलग अलग डिजाइन्स के देखने को मिले हैं, अच्छे अच्छे डिजाइन्स के। आयरन एज में जो है हमें सिकल्स देखने को मिले हैं जिससे कि फसल की कटाई अच्छे से हो। और भी यहाँ पर बहुत सारे वीपन्स हमें देखने को मिले हैं, आयरन के वीपन्स देखने को मिले हैं जो कि मेगालिथिक बरियल्स में जो है गाड़े गए हैं, यानी कि जो भी गड्ढे यहाँ पर हुए हैं ना, जो मेगालिथिक बरियल्स थे आयरन एज के समय में, जितने भी लाशों को गाड़ा गया, जितने भी डेथ बॉडीज को गाड़ा गया, तो उसके साथ ये लोग क्या क्या चीज़ें गाड़ते थे, ये लोग जो है पोटेरी को भी गाड़ देते थे उस लाश के साथ, ये लोग बहुत सारे वीपन्स को गाड़ देते थे, बहुत सारे सिकल्स को गाड़ देते थे। तो इन सारी चीज़ों को ये लोग आयरन एज में जो है लाशों के साथ गाड़ देते थे, बहुत सारे फूड ग्रेन्स को भी गाड़ देते थे। ये लोग शायद मानते थे कि मरने के बाद भी जीवन है, तो इसलिए ये सारी चीज़ें ये लोग करते थे। किसी भी लाश के साथ जो कि गाड़ने के बाद उसके साथ बहुत सारी चीज़ों को भी उसके साथ दफना दिया जाता था। तो ये तो था आयरन एज के बारे में, हम इतना ही डिस्कस करेंगे इस वीडियो में आयरन एज के बारे में, बहुत ज़्यादा अभी नहीं देखेंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा जो है डिटेल में हम आयरन एज को वैदिक पीरियड में देखेंगे, ऋग्वेदा के पीरियड में हम देखेंगे, जो कि आने वाले वीडियोस में हम डिस्कस करेंगे।
तो हमारा chalcolithic age और आयरन एज जो है कंप्लीट होता है इस वीडियो में। ये अभी तक जो हमने वीडियो देखा, अभी तक एंशिएंट हिस्ट्री का हमारा 4 वीडियो बन चुका है। तो इस वीडियो में कह सकते हैं ये स्टोन एज के बारे में हमने पूरा डिस्कस किया है। हमने पैलियोलिथिक एज देखा, मेसोलिथिक एज देखा, नियोलिथिक एज देखा, फिर chalcolithic age देखा और आयरन एज को भी जो है हमने थोड़ा सा देखा, इसमें थोड़ा सा डिस्कस किया। तो ये सारी चीज़ें जो है स्टोन एज का था। इसके बाद हम सिविलाइजेशन की बात करेंगे, जो कि इंडस वैली सिविलाइजेशन की बात करेंगे इसके नेक्स्ट वीडियो में। तो ये हमारा जो है वीडियो यहीं पर कंप्लीट होता है। अगर आपको नोट्स डाउनलोड करने हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है, आपको समझ में आ रहा है, आपको फ़ायदा हो रहा है, तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। Thank you.